यारो मसीह वात की थे जिन की इंतिजार रह तक ते तक ते जिन की करोडों ही मल गए करोडों ही मल गए लुद्याना वो शहर है जिसमे मौरखा 23 मार्च सन 1889 इस्वी को अल्ह ताला के इजन से सिलसला आलिया एहमदिया की दाग बेल पड़ी सन 1880 इस्वी का जमाना वो जमाना था जब इसलाम पर चारो तरफ से मजभी हमले हो रहे थे और मुसल्मानों की कसमपुर्सी की ये हालत थी कि वो उन हमलों की जद में आ रहे थे उस वक्त इसलाम की इस नाजुक हालत पर अगर कोई हकीकत में फिक्र मन था और इसलाम का दिफा करना चाहता था तो वो हजरत मिर्जा गुलाम एहमद का अदियानी अलेहिससलाम थे आप अलेहिससलाम ने इसलाम की दिफा और उसकी खूबसूरत तालीम से दुनिया को रुशनास कराने के लिए किताब बराहिन एहमदिया तस्नीम फर्माई बराहिन एहमदिया की इशाएत ने यूं तो मुलक भर में एक तहलका मचा दिया था मगर शहर लुधियाना को ये खुसूसियत हासल थी कि यहां हजरत अग्दस मसीह मौعूद अलेहिससलाम के अकीदत बंदों की एक जमात काइम हो गई थी ये जमात हजार जान से चाहती थी कि हजरत अग्दस अलेहिससलाम उनके हां लुधियाना तश्रीफ लाएं और इस घर्ज से उनकी तरफ से बार बार दर्खास ने भी हुदूर अलेहिससलाम की खिदमत में पहुँची और हुदूर अलेहिससलाम ने उसे अजराह शवकत मन्जूर फर्माते हुए वादा भी कर लिया गर्ज बराहीन अहमदिया का सर रफ़ता रफ़ता बढ़ना शुरू हुआ और बाज लोगों ने आपकी खिदमत में दर्खास की कि आप बैट लें लेकिन आपने बैट लेने से हमेशा इंकार किया और यही जवाब दिया कि हमारे सब काम खुदाताला के हाथ में हत्ता कि सन 1888 इस्वी का दिसंबर आ गया जबके आपको इलहाम के जरिया लोगों से बैट लेने का हुक्म दिया गया हजरत अग्दस की तबीयत इस बात से कराहत करती थी कि हर किस्म के रत्बोयाबिस लोग इस सिलसला बैत में दाखिल हो जाएं और दिल यह चाहता था कि इस मुबारक सिलसला में वही मुबारक लोग दाखिल हो जिनकी फित्रत में वफादारी का माददा है और कच्चे नहीं है चनाचे यकम दिसंबर सन 1888 इस्वी को आपने तबलीग के नाम से इश्टिहार में बैत का ऐलाने आम करते हुए फरमाया मुझे हुक्म दिया गया है कि जो लोग हक के तालिब हैं वो सच्चा इमान और सच्ची इमानी पाकीज़गी और महबते मौला का राह सीखने के लिए और गंदी जीस्ट और काहिलाना और गद्दाराना जिन्दगी के छोड़ने के लिए मुझसे बैत करें और फिर मौर्खा 12 जन्वरी सन 1889 इसवी को तकमील तबलीग का इश्चार तहरीर फरमाया और इसमें दस शरायत बैत तजवीज फरमाई और मुसल्मानों में से बैत करने का इरादा रखने वाले अफराद से इस्तखारा करने की तलकीन फरमाई इस इस्तिहार के बाद हजरत अग्दस कादियान से लुधियाना तश्रीफ ले गए और हजरत सूफी एहमद जान साहिब रजी ल्लाह ताला अन्हों के मकान वाके मुहला जदीद में फरुक शुए और यही से ही चार मार्ज सन अठारह सो नवासी इस्वी को बैत की अग्राज और मकासित पर मुश्तमिल एक और इश्तिहार शाया फरमाया इस इश्तिहार में आप अलहिससलाम फरमाते हैं यह सिलसला बैत महज बमुराद फराहमी ताइफा मुत्तकीन यानी तक्वा शियार लोगों की जमात के जमा करने के लिए है ता ऐसे मुत्तकीयों का एक भारी ग्रोफ दुनिया पर अपना नेक असर डाले और उनका इत्तिफाक इसलाम के लिए बरकत और अजमत और नताइज खेर का मौजिब हो और वो बरकत कल्म और वाहिदा पर मुत्तक होने के इसलाम की पाक और मुकद्दस खिद्मात में जल्द कामा सके वो ऐसे कौम के हमदर्द हों के गरीबों की पना हो जाएं यतीमों के लिए बतौर बापों के बन जाएं और इसलामी कामों के अन्जाम देने के लिए आशिक जार की तरहां फिदा होने को तयार हों और तमाम तर कोशिश इस बात के लिए करें कि उनकी आम बरकात दुनिया में पहलें और महबत इलाही और हमदर्दिये बंदगाने खुदा का पाक चश्मा हर एक दिल से निकल कर और एक जगा एकठा होकर एक दर्या की सुरत में बहता हुआ नजर आए इसी इश्तिहार में आपने हिदायत फर्माई कि बैद करने वाले अहबाब 20 मार्च के बाद लुधियाना पहुँच जाए इस इश्तिहार के शाया होने के बाद कसीर तादाद में आपके पैरोकार और सईथ फितरत लोग लुधियाना शहर पहुँचे और यही पर ही मौरखा 20 रजब सन 1306 हिज्री बमताबिक 23 मार्च सन 1889 इस्वी को हजर सूफी एहमद जान सहिब रजियाला अन्हों के मकान वाके महला जदीद में हजरत अग्दस अलहिससलाम बैट लेने के लिए मकान की एक कच्छी कोठडी में जो बाद में दार अलबैत के मुकदस नाम से मौसूम हुई बैट गए और दर्वाजे पर हाफिज हामिद अली साहिब रजियाला अन्हों को मकरर कर दिया उन्हें हिदायत दी कि जिसे मैं कहता जाओं उसे कमरा में बलाते जाओ चुनाचे आपने सब से पहले से जोर के साथ पकड़ा और बड़ी लंबी बैट ली उस वक्त बैट के अलफाज ये थे आज मैं अहमद के हाथ पर अपने तमाम गुनाहों और खराब आदतों से तौबा करता हूं जिन में मैं मुब्तिला था और सच्चे दिल और पक के अरादा से आध करता हूं कि जहां तक मेरी ताकत और समझ है अपनी अमर के आखरे दिन तक तमाम गुनाहों से बचता रहूंगा अर आरामों और नफस के लज़दात पर मकदम रखूंगा और बाराग जन्वरी के दस शर्तों पर हद तल्वसा कार बंद रहूंगा और अब भी अपने गुजश्चता गुनाहों की खुदा ताला से माफी चाहता हूं अस्तग्फिरू ल्लाह रभी अस्तग्फिरू ल्लाह रभी मिन कुल जंबिन वा अतूब उले अश्हद अल्लाह इल्लाह वहदह ला शरीक ला वाश्हद अन्ना मुहम्मदन अब्दु हू रसूलु रभी इनी जलमत नफसी वाटरफ तू बिजंबी फगफिर ली जनूबी फईननहू ला यगफिर जनूबा इल्ला अन्ता इसी तरहा पर पहले दिन बारी बारी चालिस अफराद ने आपके दस्ते मुबारक पर बैद की और इस तरहा जमात एहमदिया मुस्लिमा की बुनियाद डाली गई मौका पर बैद के तारीख रिकार्ट के लिए एक रिजिस्टर तयार हुआ जिसकी पेशानी पर ये लिखा गया बैत तौबा बराए हुसूल तक्वा वत अहारत हजरत अग्दस मसीह मौओद लिएससलाम लुधियाना में 18 अपरेल सल्न 1889 इसमी तक मुकीम रहे अब्तदा महला जदीद में फिर महला एकबाल गंज में ताहम बैत का सल्सला बदस्टूर जारी रहा पहले बैत अकेले अकेले होती रही फिर खुतूत के जरिया से फिर मजमए आम में हजरत अग्दस मसीह मौओद लिएससलाम का अकसर ये दस्टूर था कि बैत करने वालों को नसाहे फर्माते थे इस जमात में दाखिल होकर अबल जिन्दगी में तगयर करना चाहिए कि खुदा पर इमान सच्चा हो और वो हर मसीबत में काम आए फिर इस काम के अहकाम को नजर खिफफ़ से ना देखा जाए बलके एक एक हुक्म की ताजीम की जाए और अमलन इस ताजीम का सुभूत दिया जाए नीज फर्माया निरा बैत का इकरार कोई शेय नहीं दौा करो और सुस्ती हर्गिज न करो जो तालीम तुम को दी जाती है उसके मुवाफिक अपने आप को बनाओ फिर ये चंद रोजा जिन्दगी है एक दिन आना है के ना हम होंगे और ना तुम